तो आज इंडे बैक डाउंद डडे गंदर आज प्लिस टेशन गंदर आने वाली है बहुत सारी प्लिस गाड़ियां जैसे कि प्लिस बुकार्टी प्लिस बस जैसे कि बहुत सारी ऐसे प्लिस गाड़ियां है तो आद पलीस वालों ने मुझे बहुत ही अज़या अपने पलीस टेशन गध बुलाए और मुझे भी ने पता है और अभी फ्रागली हमें पता नहीं है कि हमारी गाड़ी हो फिसने चोरी किये अरे सर पुलिस तो आपको मगर आपको पकड़ना चाहिए ना अरे फ्रागली नहीं हमें गाड़ी चाहिए यार हमारे पास में गाड़ी नहीं है कोई भी चोरी नहीं हुए हमारे तो सर पहले सिधे सिधे बहुत देना चाहिता ना कि हमें गाड़ी चाहिए फार्ट में इतना टाइम वेस्ट कर दिया तो चलो यार इनके लिए हम लोग गाड़ी लेके आते हैं पहले तो मैंने इनके लिए एक पुली स्टेशन बनाया था अब युम पता ने इनके लिए मैं गाड़े भी लेक्या हूँ और मैंने पहले भी एक पुली स्टेशन बनाया था उसके अंदे मैंने दो तिन गाड़े तो मैंने इनको दी थी लगता है मैं इनको पागा दिखता हूँ तो सबसे पहले मुझे इनकी भाई एके करके सभी की मुझे गाड़िया डूननी होगी तो अभी मैं इस बुलेट को भी उस बाई साफ से में चुरा के लेके आ चुका हूँ और ऐसी दिखने वाली एक और बुलेट है जो कि उन पुलेट वालों के पास में थी जो कि एकदम मोडिफाइ बुलेट थी तभी मैंने अपने दोस्त रवी के पास मैंने उसकी फोटो बैस दिये उस बुलेट बाई की लोके से बैस देगा तो फानली यार मुझे मेरे दोस्त ने मुझे उस पुलेट बाई की लोके से बेच दिये चलो इसको हम लोग डून के निकालते हैं तभी मुझे समझ में आ चुक है कि वो पुलेट बाईक मुझे इस रेम की उपर मिलने वाली है ये फ्लेस वाले बहुत ज़्यादा चलाग है यार पता नहीं उस बाईको वहां पर कैसे लेगे होंगे वो लोके लेकिन इन लोगों को लगता है कि फरागली तो पागल है इजली पार किया था तो अभी यह चैलिंग जो उससे तो थोड़ा सब इजी है यह तक तो इजी है मगर आगे की तरफ पता नहीं कि भाई दस्ता बहुत ही खतना आ सकता है जो कि आप लोग दे सकते हो भाई इतना पतला रास्ता है इसको भी मैंने आसानी से पार कर दिया तो ठोड़ो आगे की तरफ तो यार अब थोड़ा असान रस्ता आ रहे जिसको मैं असानी से पार करके अराम से निकल सकता हूं अब बहुत या आगे आ चुका हूँ अबंगे दोस्ट जिसको ढूंडने में मदद मेरे दोस्त रवी ने की थी अगर वो नहीं होता तो यह बाइक मुझे कभी भी नहीं मिलती लेकिन मिल गई है चलो इस बाइक को मैं पली स्टेशन गंदर लेके जाता हूँ अभी तो मैं इसको पुलिस टेशन गंदर नहीं लेके जाओंगा, अभी तो मैं इसको पर दो राउंड तो मैं मार के जाओंगा, क्योंकि मैंने इतनी मेने से इस बाइक को ढूंडा है, और मैंने चाहता इतनी आसाने से उन पुलिस वालों को ये बाइक दे दूँ, चलो मुझे उन लोगों की बाइक तो मिल चुके उनकी बाइक है ये और अभी मैं उनको ये देने वाला हूँ और उनको आज मैं सबक सिकाने वाला हूँ तो चलो मुझे ये बाइक तो मिल चुक है, उनके पास में एक कार भी थी, और अभी मैंने उस कार की फोटो मेंने मेरे दोस्त रवी की पास में बैश दिये, इस बार तो मेरे दोस्त रवी ने बहुत जल्दी उस कार की लोकेसे बैश दिये, तो चलो यार आज फरागरीन टकल कितना ज़ादा उनसे चला के तो इसकी लोके से मुझे एरपोर्ट के अंदर आ रहे थी मैं एरपोर्ट के अंदर आ चुका हूं और मुझे यहां पर कोई भी पुलिस कार नहीं दिख रही है लगता है थोड़ा मुझे आगे की तरफ जाना होगा को चला यह यह कार तो यह नौर्मल का से बहुत ही अलग है चलो ठीक अभी मुझे इसकी कंट्रोल समझ में आ चुके है अभी में इस कार को आराम से चला पा रहा हूं और उन प्लिस वालों को कुछ काम तो है नहीं इसलिए मुझे ही काम देते रहते हैं चलो भाई इनके लिए हम लोग इतना तो करी सकते हैं चलो अभी पुलिस टेशन में आ चुका हूं इसको में अंदर जाके इसको भी खड़ी कर देता हूं तो भी मुझे इस कार को राम से ले जाना ओको और तो फिस के अंदर क्योंकि उनको पता ने चला चाई है भे अट न आया यार यह बीछ मा आ गया चुका हूं यह अब ही उनको पता तो नहीं चला हैं मेनों की ताक्रEP कर पता चुकीक हैं तो कर पता ही हैं और इदर के तरफ एकवहार्च scoq.Gaadio it और अभी मुझे याद भी नहीं है कि मैंने कौन से प्लिस्टेशन से चुरा के लगा आया था अरे हाँ मुझे याद आया ये कार मैंने चुराए नहीं है ये गाड़ी इनकी है जो कि भाई इनको पता भी नहीं है कि इनकी गाड़ी यही है और इधर के तरव एक और white color की बुकाड़ी चेरल प्लिस मोडिफाइग कार है तो चलो मैंने ये वाली गाड़ी तो देख लिए तो आगी के तरव हम लोग देखते हैं तो यहां पर एक और defender police car मोडिफाइग कार है और उधर के तरव एक police bus है जश्ट इसके पास में एक और defender police car है तो चलो यार मैंने इनकी car को तो में लेके आज चुकों इनकी police station के अंदर बाकि आप लोगो आज की वीडियो भाई अच्छी लगी हो तो भाई आप लोग वीडियो को लाइक जरू कर देना और एसी और मज़िदा वीडियो के लिए आप लोगो भाई चेलन को भी subscribe करेना और इसकी गंटी पर दबा देना ताकि आप लोगो एसी और मज़िदा वीडियो के notification मिल जाएगा और आज की वीडियो अंदर बास इतना है तो बाई